तो हम रेटी ख्रेक्ट पर देए हैं आज हमारा एठ लेक्चर है तो हम लास्ट अपर in जो हमारा लाब लेक्चर है ओर हमने लिष्ठे待 था इंथे उनफिज इस ळाबाता हमने पिरमेड ओस वाइल मांस करी हिस्ता पड़ाता हमने तौर किरमेड औस दिल्थ दिल्थ सब्सक्राथ में नंबर शगे करों जाए तरु प्रीजित से अंतिति करते है अंतितन नंभर कोगी अंधर बाद्स कर्गा रिद्स देंर्वेश जिए जिए अंधर चीजे अब हम बढ़ते हैं कुछ points की अगर हमने calculate करना है या फिर study करना है तो कौन-कौन से points का द्रान रखना पड़ेगा कि इसको calculate और study करने के लिए इन pyramids को study या calculate करने के लिए जिन points का द्रान रखना पड़ेगा उन्हें देखते हैं points to be one तो first point क्या है तो वाल काकुलेगी तो अन्य अन्य थी तो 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 झाल को तो तो आंग it is necessary to consider all the organisms at the particular वेर जचोब करें रूख कृणिजरी उनरी अँडेविए růजशे लगग। पसक्याँ फोToday grape चजाँ, लूब और निजनरी है। पकिंदरेवारीशाई outroर्सोंटिए्ट मेभगीय पायाँ देपूग है। देखो, हम क्या पढ़ रहे हैं, हम इसको पढ़ रहे हैं, जो हमें ध्रामेरक में है, जब हम क्या करेंगे, या तो study करेंगे किसी, ecological pyramid की या पर उसे calculate करें, ठीक है, तो पहरा point क्या है, while calculating any of the three pyramids, either pyramid of number, pyramid of biomass or pyramid of energy, it is necessary to consider all the organisms as they are calculate of the pyramid, it is not possible to consider only a few organisms or individuals, अगर हम किसी भी ट्रॉफिक लेवल, किसी भी पिरमिड को study कर रहे हैं, चाहे वो pyramid of number हो, pyramid of biomass हो, या पिरमिड of energy हो, ठीक है, उसके अंदर, वो सारे organisms include होंगे, जो एक particular trophic level के उपर होते हैं, इसका क्या होगा है, अगर primary level के उपर, 30,000 species हैं, ठीक है, अगर हम बात कर रहे हैं, फिरमिड of number ही, अगर हम क्या कर रहे हैं, यह पर, जो पर, जो पर, जो TP, प्राइमरी level है, जो प्राइमरी ट्रॉपिक level है, उसके क्या है, 30,000 species हैं, ठीक है, फिर primary consumer में की है, 10,000 species हैं, फिर secondary consumer में क्या है, तो यह कहना चाहरा है कि जब आप किसी भी पिरमेट को calculate करेंगे तो इन सभी species को include करना होगा आपको आप ऐसा नहीं कर सकते कि 30,000 में तो सिरफ 5,000 को consider कर लें अगर आप नंबर वाला calculate कर रहे हैं तो जितने भी नंबर है एक particular trophic level पर जितने भी organism आते हैं जितने भी इनके नंबर्या वो आपको include करने होगे अगर आप biomass की बात करें तो सेम वैसे ही जितना biomass atrophic level का है उतना ही consider करना होगा आप उसे कमिया जादा नहीं कर सकते हैं फिर में कहले है it is not possible to consider only a few organism or individuals वही बात जो मैंने आपको बोली है कि सिर्फ कुछ organism और individual की basis के उपर आप पूरा का पूरा ecosystem का जो pyramid है draw नहीं कर सकते एक ecosystem का pyramid draw करने के लिए चाहे वो number का हो चाहे वो biomass का हो चाहे वो energy का हो उस level पे एक particular trophic level में जितने भी organisms होते हैं उन्हें use करना जरूरी होता है ठीक है प्रम बढ़के रूसरा point रूसरा point प्रहां बखने बादा है वो ये चाहे a single individual or organism can be a different food team so its traffic level can also be different can be different da ethype is aig Beat food genes. हम पता है, हो सकता है कर ऐत जो इंडिविज्वन है वह अलग-छो सि Toyota Ague हम सबने food genes पढ़ है, food sends पढ़ और ठीक है food genes में क्या बोल रहा हूँ? कि अलग-छो जांनी जाते है एक organism अलग-छोफिर्टलेवल तो पर हो सकता हूँ ठीक है오 अलग रख ट्रॉफिक लेवर तोहन इसे क्या होगा, उसका जो chain रख क्या हो जाएगा, different हो जाएगा देखो, for example, अगरा इस simple consider कर रहेते हैं, ट्रॉफिक लेवर, simple food chain लेते हैं for example, ये food chain वर पर example ले रहे हैंगे, पर वे बाषब में आएग जाएग, उसका रहेंगे चाहने जाएग, क्योन का वे पर लेप जाएग रहे हहा की सट्रॉपन लेसा गारी कनारी, अब देखे, हम यह क्या रिया, दो अलगलग food chain नी, ठीक है, अब हमने क्या पढ़ा है कि जिस single individual है, वो अलगलग food chain में क्या हो सकता है, अलगलग profit level पे हो सकता है, क्यों हो सकता है, पिकोज उसका place हर एक food chain में अलग होता है, यह कुझा कि हमने आपने frog को पंसेटर करें, इसम यहां पर क्या है, फोर सेकंड थर्ड, थर्ड profit level पे आगया, ठीक है, अगर हम snake की बात करें, फिर ग्रॉक का लेवल, profit level second, यहां पर क्या हो गया, second chain में third हो गया, अगर हम snake की बात करें, फिर ग्रॉक के लेट कर लेते हैं, first, second, third, first food chain ते अंदर y के position क्या है, third number पे, third profit level पे और second food chain में क्या अंदर पर, second, third and fourth, इहां बेवाई की बात क्या है, fourth, याने के fourth profit level, तो इससे पुरू हो गया, क्या पुरू हो गया, कि एक single जो individual है, वो एक food chain में, अलग अलग profit level शो कर सकता है, क्योंकि वो अलग अलग food chain को occupy करता है, ठीक है, फिर है third point, the pyramid of number and biomass can be inverted, but the pyramid of energy is always upright, it is because in case of energy pyramid, when an organism, when a traffic level, in previous to another, some energy is lost in environment, in foremost, heat, एको first point, second point, अलग अलग कोई है, क्या है third point, the pyramid of number and biomass can be inverted, but the number of energy is always upright, सबसे पहले बास, कि जो पिरामिड है number का और जो पिरामिड है biomass का, वो क्या हो सकते हैं, इनिवर्टिट भी हो सकते हैं, जब मैं आपको पढ़ाया था number of pyramid, pyramid of number and pyramid of biomass, मैं जब आपको दोनों case बताया था कि, upright भी हो सकते हैं और inverted भी हो सकते हैं, upright का मतलब इनकी shape कैसी होगी? ऐसी, और inverted का मतलब shape कैसी होगी? ऐसी, अब एन example के चाब बताया था, कि pyramid of number, upright का होगा, pyramid of number, inverted का होगा, pyramid of biomass, तो upright होगा और सब inverted होगा, ठीक है, तो ये बात में पहले कर चुके हैं, कि जो pyramid of number है, pyramid of biomass है, वो inverted भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन, pyramid of energy है, वो हमेशा क्या होगा? upright, हमेशा उपर की तरफ नहीं होगा, ऐसा क्या होगा देको? It is because, in case of energy pyramid, energy pyramid के case में, energy pyramid है, उसके traffic level बढ़ते हैं, ठीक है, for example, traffic level 1 से, traffic level 2 में जा रहा है, energy जो, energy जब एक traffic level ज़े, उससे traffic level में जा रही है, तो कुछ energy कहां, environment में loss हो जाती है, किस की form में? heat की form में, ठीक है, जब first traffic level से, second traffic level में जा रही है, तो energy के और ही है, environment में heat की form में release हो रही है, ठीक है, environment की form में release हो ने से क्या हो गया, energy कहो हो जी जा रही है, उपर से हम यह भी पढ़ा है कि कौन सा low follow करता है, 10% low follow करता है, कौन सा pyramid follow रहा है 10% low? energy वाला pyramid, तो क्या हो रहा है, first traffic level से, second traffic level से, 10% energy ही पहुँच पाती है, तो इसलिए वा energy वापिस नहीं जा सकती हो, तो एक ही जगा पे flow करती है, ठीक है, 3 point पढ़िए, अब पढ़ने हमारा 14 point, 3 this point question, кaltro yay, 16 pointchet पौनी क्तिULदननननननननननải 5 point, 16 Granian का प्देशननननननननननननननननननल zalण. 16 00 इनननननननननननननननननननननननननननHHH कि जब भी हम पिरामिट बनाएंगे, हम बहुत सेरा फूट चेन को कसिंटर करेंगे, जो फूट में अपका कंसेप्ट है, वो फॉलो मैंने करते, दो कि अपके आपके रहे हैं, जो फूट रहे हैं, जो इकोलोगिकल पिरामिट को जब में काटेंगे रहे हैं, करते हैं, study करते हैं, तो उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ फूट चेन का concept ही clear होता है, यानि कि इसे फूट चेन को ही concept करते हैं, जो food web है उसे को include नहीं करते हैं, ठीक है, फिसका last point है, these pyramids do not have decomposers at any level, last point क्या है, यह जो pyramids है, यह decomposers को किसी B level के उपर consider नहीं करते, बात ही नहीं करते हैं, किसके बारे में, decomposers के बारे में, यह थे five points, जो हमने पड़े pyramids के बारे में, वहारा next topic है, वो है ecological succession, ecological succession, basically an- वो बोस्टन करेंगे बारे में the definition there, यानीर स्विय्यां यानीर समय हो can यानीर स्वियनुछ कया है ? अ क्या है ? और क्या है ? चींज कि रस अकलोगल करदी फिर रहें जाल कि प्रणक्टार्फ स्वारव करें। तर वी नियुड सब्सक्टिए लिए लेदेविक थानिटन तरें तरें यह क्या है अनलगिकल सुचेशिन? it is the change in ecological community from one species to another during time interval. कि एक time interval के अंदर जो ecological community है, उसमें क्या change हो रहा है? क्या ecological succession? एक ecological community के अंदर, किसी time interval के अंदर, क्या change हो रहा है किस के अंदर? species के अंदर, plant species के अंदर, एक species से next week. ठीक है, for example, क्या बात हो रहा है कि time interval के अंदर, एक ecological community के अंदर, किसी given time interval के अंदर, एक ecological community के अंदर, जो species है, plant species है. उसमें क्या changes आ रहा है है? उसे बोलते है, हाँ ecological question. ठीक है, अगो time interval है, वो क्या है? कितना हो सकता है? या कितना होना चाहिए? इस time interval जो रहे रहा है. या कितना रहे रहे है, कुछ गार रहे है, कुछ जार्व का रहे है, कुछ दाशकों रहे हैं, यांकि बीरियन्स of years, लागों साल भी लग सकते हैं, किस ecological succession को complete होने में, किस के उपर depend करेगा ecological succession, depending on the area, type of vegetation, physical factors, तो किस के उपर depend करेगा ecological succession, क्या इसा area है, vegetation possible है या नहीं है, अगर भैले थी, तो किस type की थी, क्या visible factors का मतलब atmospheric pressure क्या है, temperature क्या है, pH क्या है, cell ion content कितना है उस area का, उसके उपर depend करता है ecological succession कितने time में होगा, ठीक है, और जो species है, उसकी अंदर जो changes आएंगे, वो कैसे हैं, and the changes in the species, will be according to the changes in environment, कि जैसे जैसे environment में changes आएंगे, वैसे जैसे species क्या करेंगी, अपने आपको adapt करेंगी उन changes के लिए, ठीक है, तो अब जो हमारा ये definitions है, pine species, pine community, climate community और स्टेरे, ये चारह हम अपने next lecture में continue करते हैं.